इस प्रग्राम में मैं सामिन हुआ हूँ कि हम लोगों ने एक गंड़ बंदन बनाया है जिसका नाम है नेशनल बहुजन एलाइंस जिसमें सारी पाटियां ये कत्र हो करके असीफा का मामला नहीं हमारे पूरे इंडिया का मामला हम छोटी पाटियों के साथ है प्लस आपके भी साथ है आप भी हमारे भारत के नागरीक है और हम सब को हक है अधिकार है कि इसको हम लोगों इस पर ललाई लड़े और इसको बिनासकारी लोगों को यहां से मार भगाएं और हटाएं ताकि हमारा देश जो है अमन और सांती की राष्टे पे आए दिन परती दिन आप राद बढ़ती जा रही है तो बरोजगारी बढ़ती जा रही है और सरकार कान में कान उंगली डाल करके सोई हुई है इसके लिए हम लोंने के जंडा एक मुई में कांदोलन सुरू किया है जो कि पूरे इंडिया में नौ्ट साूथ इस्ट वेड चारों तरफ हम धूम मचाय हुए हैं और इस सरकार को अगले चुनाव में मार पेकेंगे और भगा देंगे यही हमारी एजेंडा है और यह है जागो इंसान जागो इंसान, जागो हिंदू जागो मुसल्मान यही है बारतिय इंसान पाती का पैगाम जय हिंग, जय भाग अभी अगर हाली की बात की जाए तो जाए उत्तर पर्देश की बात हो उत्तरा खंड की बात हो राइस्तान की बात हो मारास की बात हो गुजरात की बात हो जहाँ जहाँ यह फासीवादी सरकार है इस सरकार में या तो युवावों को जो है जिलों के अंदर डाला जा रहा है म करता है तो इसको आतंकवादी गूजित किया जाता है हमारी चोटी चोटी बच्चियों के साथ में बलातकार किया जाता है यहां के मुख्य मंत्री तक उसका सपोर्ट करते हैं तो ऐसी सरकार को 2019 में वाक्सी चाहेंगे या खतम करना चाहेंगे इसको फिर दोगारा इस देश म आने नहीं देना है यह जो आतंकवादी सरकार है इसको देश से उखार फेकना है और नहीं रहने देना है यह हमारी बचन है और हम लोग बचन बंद है चोटी बातिया ही और गरीब लोग ही देश का बदलाव किया है और बदलाव करता है और करता रहेगा यह हमारी वादा ह और हम करके दिखाएंगे आज जितनी भी फैली हुई आरे जगता हैं ये बड़े लोगों की है 15 परसेंट लोग आज 85 परसेंट लोगों को नाक में दम करके रखा है आज सब लोग समझ गए हैं सब के अंदर सूज बूज आ गई है कि भाई यही हमारा उपाए है कि हम इनको उठाकर फेके और इसको भगाएं और अपने देश में सांती और सकून अमन का रहा पर चले और हम लोग इसको कायम रख्यां बहुत बहुत धन्यवाद आपको थाइंक्टु में